आप सभी का स्वागत है। अभी मैं बात करने वाला हूं जो new rule centralised common counselling NEET का आया है इसके बारे में। यहां पे देखें, सबसे बड़ा सवाल यह है कि यह लागू कब से होगा, इसी ईयर से लागू होगा कि अगले साल से? यह सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मैंने हालांकि पहले भी बताया है। देखो, मैं सबसे पहले डाउट क्लियर कर दूं कि यह जो कॉमन काउंसलिंग है, उम्मीद करके चले 2024 से यह लागू होगा। इस ईयर लागू होना बहुत मुश्किल लग रहा है, रीजन बहुत सारे हैं। अगर लागू होता है वेलकम सभी मिलकर करेंगे, क्योंकि इसमें फायदा सभी को है। बात करेंगे अभी। देखो, जैसे मैं आपको बता दूं कि हरियाणा स्टेट ने अपना ब्रोशर जारी कर दिया, फी स्ट्रक्चर जारी कर दिया है, केईएम ने अपना रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया है, ठीक है। तो अभी तक कुछ भी एनएमसी ने इसको लेकर फाइनल को जारी नहीं किया कि कब से जारी, ये लागू किया जाएगा। तो आप सभी एक बात मैं बता दूं कि उम्मीद करके चलें कि 2024 ही लागू होगा। मैं इसलिए बता रहा हूं कि आप सभी को फोकस जो है एक ही जगह करना चाहिए। जो आप सभी अभी काउंसलिंग स्टार्ट होने वाला स्टेट का ऑल इंडिया कोटा, उस पर फोकस करना चाहिए, ना कि आपको फोकस करना चाहिए सेंट्रलाइज काउंसलिंग पे, कॉमन काउंसलिंग पे। आप फोकस करें, अपना बेस्ट प्रेफरेंस बनाने के चक्कर में लगे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर ये लागू इस बार होता है तो मैं हूं कंप्लीट गाइडेंस आपको करूंगा, आपको कहीं भी दिक्कत नहीं आने दूंगा। लेकिन अभी आप सभी 99% मानकर चले स्टेट का अलग होगा और ऑल इंडिया अलग होगा, जैसे होता आया है वैसे ही होगा। यह लागू 2024 से होने का उम्मीद है। अब मैं आपको बता दूं, बहुत सारे क्वेश्चंस स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि नुकसान और फायदा कौन-कौन स्टेट को होगा। देखो, अभी तो स्टार्ट हुआ नहीं है, स्टार्ट होगा तब थोड़ा सा क्लैरिटी मिलेगा। लेकिन मुझे जहां तक लगता है, देखो, फायदा उन स्टेट को ज्यादा होगा जिस स्टेट का कट ऑफ ऑलरेडी ज्यादा रहता है। जैसे बिहार हो गया, यूपी हो गया, राजस्थान हो गया, और भी स्टेट हो गया, हरियाणा हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारे स्टेट है। और जिन स्टेट का कट ऑफ कम रहता है उनको मुझे लगता है कि नुकसान होगा। मतलब देखो, नुकसान का मतलब यह होता है कि कट ऑफ स्टेट का पर्टिकुलर कम जाता है, कॉमन काउंसिल से सब बैलेंस हो जाएगा, सभी बैलेंस हो जाएगा। जैसे महाराष्ट्र हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, कर्नाटका हो गया, और भी बहुत सारे स्टेट है, सब कुछ बैलेंस हो जाएगा। खैर, मैं इस पे ये मैं आपको जस्ट आप पूछ रहे हैं तो मेरे अंदर जो ये चीज लग रहा है मुझे, वो मैं आपको बता रहा हूं कि हाँ ये हो सकता है और यही होगा, सब बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। जो भी ये टेंशन हो रहा है ना कि हाँ यहाँ लो कट ऑफ, यहाँ हाई कट ऑफ, ये बहुत लो बहुत हाई, ये सब मेंटेन हो जाएगा, ठीक है। और कॉमन काउंसलिंग से सबको फायदा होगा, सबको फायदा होगा, आने वाले समय में फायदा होगा। क्योंकि देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स बढ़ रहे हैं।
और जिसकी वजह से कट ऑफ भी बढ़ रहा है। कहीं ना कहीं कॉमन काउंसलिंग से कट ऑफ पे कहीं ना कहीं ब्रेक लगेगा। खैर स्टार्ट होने के बाद और भी क्लैरिटी मिलेगी, लेकिन ब्रेक लगेगा ही लगेगा। बस मुझे आप सभी को यही बताना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, और कोई डाउट हो तो आप सभी जरूर पूछना।